तो वो कागज मिलता है और उस कागज में एक assurance होती है कि आपको हाँ हम assured return देंगे, आपको हम किराये पर चड़ा के देंगे, company आएगी, actual fact में होता क्या है, इसी तरह से एक नई चीज चलिए एक lockable और unlockable. तो another viewpoint के सभी दर्शकों को बहुत बहुत नमश्कार, पर दर्शकों real state में एक और segment होता है, virtual real state, virtual spaces, virtual office spaces, ये concept बहुत ही अच्छे रादे से शुरू किया गया था, खासतोर से हमारे जो IT से related states हैं, जैसे कि बैंगलोर हो गया, हैदराबाद हो गया, इस समय मोहाली भी इस पामले में काफी अच्छे रंक से speed पकड़े हुए है, इन सब जगाओं में कुछ ऐसे office spaces की requirement होती है, जो लोगों को permanently नहीं चाहिए होते हैं, जहां पर उनका staff आता है दो घंटे, चार घंटे, जितने भी देर के लिए required है, वो बैठके काम करता है, उसके बाद फिर वो अपना बाहर चले जाते हैं, इसमें जब आप virtual office space में कोई जगे लेते हैं, तो आपको सबसे बड़ा benefit होता है, इसके rentals बहुत कम होते हैं, और बहुती कम infrastructure के उपर इसा कमाया जा सकता है, बहुत सारी कमपनियां जैसे रिगस करके है, बिग बैंग है, देन आपका The Groove करके कमपनी है, बैंगलोर बेस्ट, My HQ करके कमपनी है, My Headquarter, आप कहा सकते हैं उसको, इसी तरह से The Zillion करके कमपनी है, इस सारी कमपनियां जो virtual real estate पे काफी अच्छा working कर र और यह कह रहे हैं कि यह भविश में आज से तीन साल तक चार साल तक जब तक यह तियार नहीं हो जाता, हम आपको इस पे 1% का रिटन देंगे, मंथली, सपोज आप एक करोड की चीज लेते हैं, तो वह आपको एक लाग रुपय में उसमें रिटन देंगे, और जब प्रप वर्चुल स्पेस की कम्मुनिकेशन है, उसी तरह से एक बिटकोइन की कम्मुनिकेशन हुआ करती थी, हिंदुस्तान की 99% जनता को समझ में नहीं आई कभी, और सरकार ने तभी इसको वैद नहीं घोसित किया, लेकिन यह जो वर्चुल स्पेस का कॉंसेप्ट है, इसको में आपको प्लॉटिंग काट के दे रहे हैं, जो आपको अभी मिलेगी तो नहीं पर उस पर आपको रिटर्न मिलेगा 1% तो एक्चुल फेक्ट में क्या हुआ, ना चंदर्मा में प्लॉट होगा, ना वहाँ पर आपको रिष्टी होनी है, तो कभजा नहीं होना और उसके आपको रिटर्न मिलेगा, तो मतलब एक तरह से बिल्डर आपसे ब्याज पर पैसे उठा रहा है, तो यह वर्चुल स्पेस में जहां इंट्रस्ट दिया जा रहा है, जहां यह बोला जा रहा है कि आपको स्पेस तो होगा लेकिन वह डिफाइन नहीं होगा, आप उसमें आप लगा सकते हूँ, आज इस कॉंसर्ट पे डिटेल डिसकेशन करने के लिए, मेरे मित्र हैं, उनके साथ हमारा छोटा सा डिसकेशन होना था, तो हमने सुचा क्यों ना, इस डिसकेशन में मेरे दर्शक भी पार्ट बने, तो मैं इंट्र्डूज करता हूँ आपको जगाओं में, इन सब जगाओं में, बिल्डरों का एक ट्रेंड हुआ और अफसोस है कि अब हमारे शैर में भी इस तरह की चीजें आने लगी है, जिसमें मेरे हिसाब से तो 100% ठगी वाला, चीटिंग वाला काम है ये, बट फिर भी हर आदमी मुझसे सहमत हो, ये भी कोई जरूरी नहीं, अब इसमें होता क्या है चेतन सर कि इसमें लोग कहते हैं कि हम आपको वर्चुल स्पेस दे रहे हैं 2000 स्क्वार फूट, बिल्कुल, जो हम आपको लीज करके देंगे, किराय पे चड़ा के देंगे, बिल्कुल जी, हमने पूछा कहां पे दोगे सर, कहते हमा करके हैं प्लस एरिया पी इडेंटि इडेंटिफाई करके देते हैं ब्लस अमान डीकूं कि ये उसके पैसे की 100% वर्थ है, समझ गया तो वह कागज मिलता है और उस कागज में एक होती है कि आपको हाँ हम एशोर डिटन देंगे आपको हम किरायर पर चड़ा के देंगे कंपनी आएगी एक्चुल फैट में होता क्या उस समय बिल्डिंग बन रही होती है उस शहर में नया कोई मुमेंट आ रहा होता है है कोई शलक बन रही होती है बंदा भ्रमित होता है और जनरली इस तरह की स्क्यूमों में वह लोग फस जाते हैं जिनके पास दूसरा वाला बहुत ज्यादा होता है अगर फूल चेक से पेमेंट करनी है तो कहे को भी यह वर्चुल स्पेस फिर एक्चुल स्पेस लेओ इसी कुछ खाते इसे होते हैं गेर कलने में जिसको मूस दात ब kalian बोलते हैं जिसको हम कहते हैं जोएंट उप सेप UC को यह tweets कर जमीन है किसी का कोई व्रस यह पर सालम घ्र करा हो देंगे lockable unlockable देंगे हम आपको हर मेने किराया देंगे ये अन्तोगत्वा जाके ये cheating है क्योंकि इसमें कल को खुदा नखास्ता उस building पे कोई legal issues आ जाते हैं या कोई natural calamities आ जाती है कोई उसको क्या बोलते हैं उसको force major force major वाले clauses होते हैं कि होकम पागया है हिल गई विल्डिक आपके दरार आपके portion में वह कहेगा कि नहीं है आपके portion में आपके portion में आपके portion में इसलिए ये चीज प्रॉपर्टी में लगाना निहायत ही मूर्खों वाला काम है ये करना नहीं चाहिए फिर भी अगर लोग को नह वर्च्वल स्पेस नहीं है ज्यादा तर ये वर्च्वल स्पेस जो है ये ऐसे ही multi-story projects में है अब आप महली city center का वो देख लीजिए आपका mcc2 देख लीजिए साथ मंजिल है लेकिन कोई वर्च्वल स्पेस नहीं है वर्च्वल स्पेस नहीं है वह आपको six floor में unit number है unit number के उसकी दिवारे है अपना बोर्ड लगाओ अपना office खोलो और secondly जो यह कहते हैं कि हम चठा के देंगे के जुट कैता है है, वह चडहा के किसको दे रहे है वह चड़ा के फरजी गॉबना पनाते हैं उनको देते हैं कोई-कोई जरूर मैं मानता हूं ग्राउंड फ्लोर वगरा पे गेट एक्ट्वल टिनेंट्स बट अधर्वाइस जो उपर वाले फ्लोर्स हैं उसमें 80% मैं यह नहीं कहता सभी कोई बट यह है कि 80% लोग उसमें मतलब उसमें लपेटे जाते हैं उनकी जालसाज में और बाद में बिल्डर चलती है कि शिंबला में जी हमारे एक रिजॉट आ रहा है जी उसमें आप कमरा बुक करा लिजे साल में आपको 15 डेस का थर्टी डेस का वहां का स्टे हम देंगे वह आप चूज कर सकते हैं अपनी बढ़े आप यहां बहुत कई बिल्डर कर रहे हैं इसा नाम नहीं लेते ह कर एक दो क्लब महें और हमा आइज मैं牙 करना हे जा करना बहुत कर हुब हम मगां कम्स फल штप यह तो झौज कर दो हैं कि हमारा घॉट कर लेंगे से अमधाय संगिटन कर लेंगे कि सुन करके आपको यह लगेगा कि अगर यह प्रॉपर्टी भी मिल रही है फिर उसको यह ताज होटल इसको रेंट पर चलाएगा सारा मेनेजमेंट हम करेंगे आपको कुछ नहीं करना सर्थ और हम आपको पर मंथ जो भी हमारा रेवनु आएगा मान लिजे कमरा तीन हजार चलता है तो डेली का किराय कमरा दस हिजार में चड़ता है तो उससाब सबत्रीक कि हम आपको डेली का 6,000 रुपए आपका ये 4,000 रुपए हमारी मेनेज्मेंट फीच आप कल्कुलेट करते हो कि यार हमने एक करोड का कमरा लिया अब देखो कैसे क्या बोलू यार बोल दूंगा तो ये पब्लिक डोमें में अच्छा नहीं लगता मतलब गलत हो रहा है अब करोड का आपने एक कमरा लिया दिखाएंगे उसको कि ये साब होटल बनना हमारा ये देखिए ये हमने आलरी दो बनाए हुए है उनको बोलो चल यार दिखा चल के जरा बनाए हुए तो कैसे चल रहे है नहीं अभी सर बस फिनिशिंग स्टेज में है तुरंती पीछी पीछ बनना ही नहीं है उन परशंट ही चलना है आपका कच्छे का बी अमाउंट का पैसा है वो एक बर अंदर गुसा उसके बाद वह साल भर डेड़ साल आपको रिटन आई उसके बाद कहेंगे कि सर वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का इसू हो गया है कभी कहेंगे आपको तो इतनी बारिश हुई है पाड़ों में बहुत बुरा हाल है अब उसके आप भी बोलोगी कि हाँ है रोतर देखा आपने भी टीवी में देखा तो कहते है इसलिए इसलिए भी काम बंद है बस खतम का नहीं रिटन भी आपको बंद है सर स्टार्ट कर देंगे क्योंकि आपने इतना ज्यादा दिया है कि आप न तो उसके केस कर सकते हो ना उसमें कोई अगर थोड़ा सा भी लैंग्वेज अपनी चेंज करते हो तो वो कहता है जा भाई केस कर ले बीची लाग तो चेक से दिया अगर कोड कह देगी तो 40 वापस कर देंगे कौन आदमी किसके पास इक करोन में कि आए अपको ती साल तक तिल पोजेशन तो मापको देने साहब वन परसन्ट मैं कैलकूलेशन आप समझ ये एक वार आपको सारा खेल समझ में आ जाएगा तो चटिस रुपए आपको तीन साल में पोजेशन मोस्ट लाइक ली तीन साल में को हम देदे कि सर हमन तो यह काम ही है सर भूट फास्स बनाते हैं तीन साल में तो अमने रेरा में लिखा है हम वी आ ट्राइं कि हम उससे पहले दे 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 तो चलो आप आपने का ठीक है अगर पहले भी दे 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 तो वन परसंट हमारा थीन सा चाहिए वापस आया 14 रुपए की चीज बेची गई चाहिए थी जो 20 रुपए मिखनी चाहिए थी जादे जाद आप इतना प्रफिट ले ले लेते अब वो दी गई आपको 100 रुपए की 36 रुपए आपको किस्तों में वापस आया इंस्टॉल्मेंट में तो वैसे ही आप इसकी वेलू खतम हो गई सेकेंड फिर वो कहते है चाहिए जोड़के नहीं जाएगा उसके बाद ही दूसरा रुपए गा फिर उन्होंने आपको बताए कि अगर हम 0.5 भी लगा के चले तो इसका मदलब 40 पैसे की आसपास आएगी तो तीन साल में यह भी हो गई आपकी जैसे यहां 36 हो गई थी यहां हो गई आपकी 15-16 रु पंदा दिन रहे भी सकते हो इतने जाएद हो आपको benefit दिखा देगा कि 90 परसंट चाहिए कि आपको लगेगा कि या ले लू नहीं तो मेरे जिंदी की जीने कोई फायदा नहीं यह पैसा मैंने कमाया सब बिलकुल बेकार है मैं अगर यह property नहीं ले पाय तो फिर बताएगा क से तो से तो देखें यहां पे सलमान खान ने ले रकहा हैं फला ने ले रखा है पंजाबी किसी अच्छे हेरो का नाम लिtए हैं बोह जाएंग से रहें हरो हेरो हाएं को ले ले लेकिन वह llerखने लेकिन को धंumes रोगा है बेज कि छा गर दोगे हरो हमको फिर बैकिन औक से तो इस तरह से बेकूप बनाते हैं तो यह जो इस तरह की स्कीमें चलते हैं कि हम आपको रिजॉर्ट में कमरा दे रहे हैं आप भू करा लिए हंड्रेड परसेंट फ्रॉड भाइया उनके अंदर इतना दम है तो अपना होटल बनाएं चलाएं ताज गूरूप के पास कोई कम अपने और उसमें भी कितने ओनर के साथ मतलों कौन सा एग्रिमेंट होता है वो देविल में के मास एग्रिमेंट की उसमें 40 लोग हैं जो उसके ओनर एक्चुल प्रोपर्टी के उनके पास है कल को कोई बंदा करता है हम तुम्हारा लीजिंग वापस लेते हैं तो ताज चलो भाई आओ मेरे फोन करो मुझे मैं आपको फर्स क्लास एक लेंड दिलाता हूं रेडिशन की बगल में आप अपना होटल बनाओ चाले इस कमरों का आप अगर चाहते हो कि हमको इसी तरह का कुछ प्लान हो जाए आप चार दोस्त पांस दोस्त जो इस कम्मुनिटी को ब आप उसको पास करा सकते हैं तो मुझे उमीद है कि आप लोगों को यह बातें समझ में आई होंगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम इसका सारा डिटेल लिखके दे देते हैं